उत्तर प्रदेश में बीते कुछ दिनों से भारी बारिश हो रही है। इसी के चलते कई जगहों पर जलभराव की स्थिति भी पैदा हो गई है। वहीं तेज बारिश के कारण सड़कें भी जगह जगह से उखड़ गई हैं। गड्ढों में पानी भर गया है। सड़क पर पानी भरने से दुर्घटना होने की घटनाएं भी देखने को मिल रही हैं। ऐसे ही एक घटना सीतापुर जिले से देखने को मिली है। सीतापुर के डीएम और एसपी का काफिला गुजर रहा था, तभी सामने से सवारियों से भरा ई रिक्शा था। काफिले को साइड देने के चक्कर में ई रिक्शा पलट गया। हद तो तब हो गई जब किसी जिम्मेदार अधिकारी ने पलटकर तक नहीं देखा और काफिला आगे बढ़ता गया। जानकारी के मुताबिक वायरल हो रहा वीडियो सीतापुर जिले के जहांगीराबाद चौराहे के पास बताया जा रहा है, जहां बीते सोमवार को दोपहर उस वक्त बड़ी अनहोनी होते होते रह गई जब डीएम और एसपी का काफिला उधर से निकल रहा था, तभी सामने से आ रहे ई रिक्शा चालक ने अपनी गाड़ी साइड करने की कोशिश की, लेकिन जलभराव व रास्ता बेहद खराब होने की वजह से उसका बैलेंस बिगड़ गया और देखते ही देखते सवारियों से भरा ई रिक्शा पलट गया। अब इस हादसे का वीडियो सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रहा है। वहीं स्थानीय लोगों की माने तो जब ये लोग गिरे तो वहां से अधिकारियों की गाड़ियों का काफिला गुजर रहा था। बावजूद इसके किसी ने भी मानवता दिखाने की जहमत नहीं उठाई, जबकि ई रिक्शा में महिला, बच्चे समेत कई लोग सवार थे। बताया ये भी जा रहा है कि अधिकारियों का एक काफिला बाढ़ का निरीक्षण करने जा रहा था। गाड़ी की साइड देने के चक्कर में ई रिक्शा पूरी तरह से पलट जाता है और सभी लोग नीचे गिर जाते हैं। इस वीडियो को देखकर आप क्या कहना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।